नमस्कार दोस्तों, मैं दीपक शुक्ला आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel A to Z banking information पर। दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि पोस्ट ऑफिस की senior citizen saving scheme में हम कितना पैसा जमा करें, एक लाख, दो लाख, पाँच लाख, दस लाख, पंद्रह लाख, बीस लाख, आखिर हम कितना पैसा जमा करें कि हमें प्रत्येक क्वार्टर साठ हज़ार रुपये का ब्याज मिलने लगे। यानी प्रत्येक क्वार्टर का मतलब है साल में हमें दो लाख छियालीस हज़ार रुपये का ब्याज मिलता रहे। साथ ही जितना पैसा हम जमा करें हमारी मैच्योरिटी पर हमारा पूरा का पूरा पैसा भी हमें वापस मिल जाए। यानी महीने का हमें बीस हज़ार रुपये ब्याज भी मिलता रहे और जो पैसा हम जमा करें वो हमें मैच्योरिटी पर पूरा पैसा वापस मिल जाए। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर कितना पैसा आप जमा करें पोस्ट ऑफिस की senior citizen saving scheme में कि आपको क्वार्टर में साठ हज़ार रुपये ब्याज मिलने लगे, यानी प्रत्येक माह का बीस हज़ार रुपये ब्याज आपको मिलने लगे। तो क्वार्टर में मिलेगा अगर आपको तो साठ हज़ार रुपये से प्लस ब्याज आपको मिलने लगेगा, और अगर आप पूरे साल का जोड़ेंगे तो ये लगभग ढाई लाख रुपए ब्याज हो जाता है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको इसी विषय पर जानकारी देने वाले हैं, क्योंकि बहुत सारे दोस्तों के कमेंट्स आए हैं कि सर अगर हम पोस्ट ऑफिस में senior citizen saving scheme में पैसा जमा करते हैं तो वहां पर हमें कितना ब्याज मिलेगा, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होता है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगते हैं, एज लिमिट क्या होती है, मैक्सिमम और मिनिमम हम कितना पैसा इस स्कीम में लगा सकते हैं, साथ ही इसकी ब्याज दर क्या है, टैक्स बेनिफिट इसमें मिलता है या नहीं मिलता है, सब कुछ इस वीडियो में हम आपको विस्तार से बताने वाले हैं। बस आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करिएगा, चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे हम इस तरह का कोई भी दूसरा वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, पोस्ट ऑफिस की senior citizen saving scheme का लाभ वह सभी लोग प्राप्त कर सकते हैं जिनकी उम्र साठ वर्ष पूरी हो चुकी है। जी हां, इस स्कीम को वरिष्ठ नागरिकों के लिए ही बनाया गया है। यानी जो लोग किसी भी विभाग में हैं, रिटायरमेंट हो चुके हैं, तो जो भी उनको रिटायरमेंट का बेनिफिट मिल रहा है, अगर वो इस स्कीम में पैसा लगा देते हैं, डाल देते हैं, तो उन्हें निश्चित रूप से एक निश्चित अमाउंट प्रत्येक क्वार्टर मिलता रहेगा। जिस तरह से आपकी एम आई एस होती है उसी तरीके से ये आपकी senior citizen saving scheme होती है। इसमें आपको ब्याज क्वार्टरली मिलता है और जो एम आई एस स्कीम होती है उसमें आपको मंथली ब्याज मिलता है। दोस्तों, भारत सरकार की बहुत ही ज़बरदस्त स्कीम है। इसमें आपको भारत सरकार के द्वारा मैक्सिमम इंटरेस्ट दिया जा रहा है, यानी 8.20% का इंटरेस्ट यहाँ पर आपको मिल रहा है। आज जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ 18 जनवरी 2024 को, तो इसकी जो ब्याज दर है वो 8.20% है। और दोस्तों, अगर आप इसे किसी एफडी से कंपेयर करेंगे तो इसमें आपको ज़्यादा ब्याज मिल रहा है। आपको कोई भी बैंक एफडी पर इतना ब्याज नहीं दे रहा है। तो आपके लिए बहुत अच्छी स्कीम है, आप लोग इस स्कीम में इन्वेस्ट जरूर करिएगा। अगर आप एक वरिष्ठ नागरिक हैं तो आपको चाहिए कि इस senior citizen saving scheme में इन्वेस्ट करें और मैक्सिमम ब्याज का बेनिफिट उठाएं। साथ ही दोस्तों, हम आपको बताना चाहते हैं कि आज के समय में काफ़ी ज़्यादा बैंक डूब रहे हैं, तो ऐसे में जब अगर कोई बैंक डूबता है तो वहाँ पर आपको डी के द्वारा सिर्फ 5 लाख रुपए का ही बीमा मिल पाता है, यानी 5 लाख रुपए ही आपके बैंक में सुरक्षित होते हैं। जबकि यहाँ पर आप जितना भी अमाउंट डालेंगे ये पूरा का पूरा आपका 100% सिक्योर होता है, क्योंकि ये पैसा आपका भारत सरकार के पास जमा होता है, पोस्ट ऑफिस में जमा होता है, तो इसलिए एक पैसे का भी यहाँ पर रिस्क नहीं होता है। आप जो भी पैसा जमा करेंगे आपका पूरा का पूरा अमाउंट सुरक्षित होता है। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि अगर कोई वीआरएस लेता है, जैसे अगर कोई व्यक्ति है 55 प्लस एज का हो गया और वीआरएस लेता है तो भी वह इस स्कीम में अपना नामांकन करा सकता है, अपना अकाउंट ओपन करा सकता है। लेकिन यहाँ पर एक शर्त है कि जब आ-, आपने वीआरएस लिया है, 55 प्लस एज के हैं, साथ ही जब आपको ये रिटायरमेंट का बेनिफिट मिला है उससे 30 दिन के अंदर आपको यह अपना अकाउंट ओपन कराना होगा। अगर 30 दिन के अंदर आप इस अकाउंट को ओपन कराते हैं तो आपको बेनिफिट मिल जाएगा, अदरवाइज 60 वर्ष की उम्र पूर्ण होने के बाद ही आप यह अकाउंट ओपन करा पाएंगे। वही चीज़ है, अगर आप एक डिफेंस पर्सन हैं और आपने 50 प्लस एज में वीआरएस ले लिया है तो फिर यहाँ भी आपके साथ वही नियम लागू होता है कि जो रिटायरमेंट के बेनिफिट आपको मिले हैं उसके 30 दिन के अंदर आपको ये senior citizen saving scheme account open कराना होगा, तभी आपको इसका बेनिफिट मिल पाएगा। अदरवाइज आप भी फिर जब 60 वर्ष क्रॉस कर जाएंगे तभी आप इसका, अ, अकाउंट ओपन करा पाएंगे, तभी आप इसका लाभ प्राप्त कर पाएंगे। तो ये कंडीशंस यहाँ पर है। कुल मिलाकर के अगर 60 वर्ष उम्र पूर्ण कर चुका है तो कोई भी व्यक्ति यहाँ पर अपना नामांकन करा करके अपना खाता खुलवा सकता है और हाईएस्ट ब्याज का यहाँ पर फायदा उठा सकता है। लेकिन अगर आपने वीआरएस लिया है तो अगर आप 55 प्लस हैं और जब आप रिटायर हुए हैं उसके 30 दिन के अंदर आपको अकाउंट खुलाना होगा। वहीं अगर आप डिफेंस सेक्टर से हैं तो आपको रिटायरमेंट, आपने वीआरएस लिया है 50 प्लस एज में, तो वहां पर आपको रिटायरमेंट के जो भी बेनिफिट मिले हैं उसके 30 दिन के अंदर आपको ये अकाउंट खुलाना होगा, तभी आपको इसमें बेनिफिट मिल पाएगा। अब दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि इसमें आप मिनिमम और मैक्सिमम कितना अमाउंट डाल सकते हैं। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं कि मिन-, मिनिमम आप 1000 रुपये से इस अकाउंट को ओपन करा सकते हैं और मैक्सिमम जो इसकी लिमिट है पहले 15 लाख थी, इसे बढ़ा करके हाल ही में अब 30 लाख रुपए कर दिया गया है। अब एक पर्सन इसमें 30 लाख रुपए इन्वेस्ट कर सकता है और इससे ब्याज कमा सकता है। अब दोस्तों यहाँ पर अगर हम बात करें ज्वाइंट अकाउंट की, तो यहाँ पर आपको ज्वाइंट अकाउंट की भी फैसिलिटी मिल जाती है, लेकिन आप पति पत्नी दोनों लोग मिलकर के इस अकाउंट को ओपन करा सकते हैं। लेकिन यहाँ पर शर्त यह है कि जो प्राइमरी अकाउंट होल्डर होगा उसकी उम्र 60 वर्ष से अधिक होनी चाहिए और जो सेकेंडरी होल्डर है वो 60 वर्ष से कम है तो कोई भी दिक्कत नहीं है, अकाउंट ओपन हो जाएगा। दोस्तों इसके अलावा अगर हम आपको बताएं कि आप मान लीजिए आपको बीच में पैसे की आवश्यकता पड़ जाती है तो आप इस पैसे को बीच में भी ले सकते हैं। जिस तरह से आप एफडी को अपनी बीच में तोड़ सकते हैं उसी तरह से इसमें भी ये फैसिलिटी होती है कि अगर आपको बीच में ही पैसे की आवश्यकता पड़ जाती है, मान लीजिए आपको लगता है कि 5 वर्ष का समय बहुत लंबा है, आपको कोई मेडिकल इमरजेंसी आ गई, आपको कोई ऐसा काम पड़ गया कि आपको पैसों की ज़रूरत है, आपने senior citizen saving scheme में पैसा डाला और आपको ज़रूरत पड़ गई, तो भी आप ये पैसा ले सकते हैं, अपना पूरा का पूरा अमाउंट आपको वापस मिल जाएगा। यहाँ पर ब्याज में आपको कुछ पेनाल्टी देनी होगी, कुछ चार्जेस देने होंगे, तो मैं आपको बता देता हूँ।
अब अगर आप जैसे ही कराते हैं, इसका जो टाइम होता है वो पाँच वर्षों का होता है। आप इसे पाँच वर्षों के लिए करा सकते हैं। पाँच वर्ष बाद आपकी मैच्योरिटी होगी। तो मान लीजिए आज आपने कराया और उसके बाद अगर उसे आप बीच में ही एक वर्ष के बीच में तोड़ देते हैं, आज कराया और एक वर्ष भी पूरा नहीं हुआ है और आप उसे तोड़ देते हैं, मैच्योरिटी पूरी होने से पहले ही एक वर्ष के अंदर आप तोड़ते हैं, तो फिर वहाँ पर आपको कोई भी ब्याज नहीं दिया जाएगा। यानी इस पर आपको एक पैसे का भी ब्याज नहीं मिलेगा। आपने जो भी पैसा डाला था इस स्कीम में आपको पूरा का पूरा पैसा वापस कर दिया जाएगा। वहीं अगर आप ए, एक वर्ष से दो वर्ष के बीच में तोड़ते हैं, मान लीजिए एक वर्ष पूरा हो गया आपको इस अकाउंट को ओपन कराए हुए, लेकिन दो वर्ष पूरे नहीं हुए हैं, उसके बीच में आप तोड़ते हैं, तो फिर यहाँ पर आपको डेढ़ परसेंट की पेनाल्टी देनी होगी। अमाउंट आपका पूरा मिलेगा, लेकिन जो ब्याज होगा उस ब्याज में आपको डेढ़ परसेंट की पेनाल्टी देनी होगी। यानी 8.2 परसेंट का जो ब्याज दर है इस समय, उसमें से डेढ़ परसेंट कर करके आपको ब्याज मिलेगा। उसके अलावा अगर आप दो वर्ष से बाद कभी भी तोड़ते हैं, दो वर्ष से पाँच वर्ष के पहले, तो वहां पर आपको एक परसेंट की पेनाल्टी देनी होगी इंटरेस्ट में। यानी जहां पर आपको 8.2 परसेंट का इंटरेस्ट मिल रहा है, वहां पर आपको 7.2 परसेंट का इंटरेस्ट दिया जाएगा। यानी एक परसेंट के इंटरेस्ट में आपकी कटौती कर दी जाएगी। तो कुल मिलाकर के पाँच वर्षों के लिए अकाउंट आप ओपन करा सकते हैं। बीच में आपको पैसे का आवश्यकता पड़ जाए तब भी आप इस पैसे को निकाल सकते हैं। हाँ, कुछ पेनाल्टीज आपको देनी होंगी, लेकिन मूलधन आपका सुरक्षित रहेगा, ब्याज आपको जरूर कुछ कम दिया जाएगा। दोस्तों, जब इसकी मैच्योरिटी पाँच वर्षों में पूरी हो जाएगी तब दोस्तों आप चाहें तो इसे अगले तीन साल के लिए एक्सटेंड कर सकते हैं। यानी आपको पेपर वर्क ज़्यादा नहीं करना होगा, आपको एक साइन करना होगा और आप इसे रिन्यू कर सकते हैं अगले तीन साल के लिए। यानी आप पाँच वर्ष जैसे पूरे हो गए, आप चाहते हैं इसे और आगे बढ़ाना चाहते हैं तो आप तीन साल के लिए एक बार फिर से इसे आप एक्सटेंड कर सकते हैं, बढ़ा सकते हैं, या फिर आप इस अकाउंट को क्लोज करा करके दूसरा नया अकाउंट ओपन करा सकते हैं। तो अगर आपको पेपर वर्क करना है तो आप फिर से पाँच वर्षों के लिए दोबारा करा सकते हैं, या फिर अगर आप चाहते हैं कि हमें कोई पेपर वर्क ना करना पड़े तो आप इसे तीन सालों के लिए आगे एक्सटेंड कर सकते हैं। अब बात आती है कि मान लीजिए खाता धारक की अगर बीच में ही डेथ हो जाती है तो उस दशा में हम आपको बताना चाहते हैं जो भी प्राइमरी अकाउंट होल्डर है, अगर उसकी डेथ हो जाती है उस दशा में जो ज्वाइंट अकाउंट होल्डर है वो उस खाते का संचालन कर सकता है अगर उसकी उम्र साठ वर्ष से अधिक है तो। अगर उसकी उम्र साठ वर्ष से अधिक नहीं है तो फिर वहां पर उस खाते को वहीं क्लोज कर दिया जाएगा और उसका सारा का सारा पैसा दे दिया जाएगा। अगर वो सेल्फ अकाउंट रहा है और उसके बाद उसकी खाता धारक की डेथ हो जाती है, उस दशा में उसका जो भी पैसा होगा तुरंत खाता बंद करके पैसा उसके नॉमिनी को दे दिया जाएगा। तो कुल मिलाकर के यहाँ पर मैक्सिमम तीस लाख रुपए ही आप जमा कर सकते हैं इस पोस्ट ऑफिस की senior citizen saving scheme में। और अगर आपको बीच में पैसे की आवश्यकता पड़ जाती है तो बीच में आप निकाल सकते हैं। आपको हर तीन तीन महीने में इसका जो भी ब्याज बनेगा वो आपको प्रत्येक महीने आपके सेविंग अकाउंट सॉरी प्रत्येक क्वार्टर में आपके सेविंग अकाउंट के खाते में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। तो कुल मिलाकर के साल में चार बार आपको ब्याज मिलता रहेगा। तो अब हम आपको बता देते हैं कि आखिर आप कितना पैसा जमा करेंगे तो आपको कितने रुपए का इंटरेस्ट मिलता रहेगा प्रत्येक क्वार्टर में।
तो दोस्तों आप लोग स्क्रीन पर ये चार्ट देख सकते हैं। दोस्तों अगर एक लाख रुपए आप इस स्कीम में जमा करते हैं तो आपको दो हज़ार पचास रुपए क्वार्टरली इंटरेस्ट मिलता रहेगा। वहीं अगर आप दो लाख रुपए जमा करते हैं तो फिर यहाँ पर आपको चार हज़ार एक सौ रुपए का क्वार्टरली इंटरेस्ट मिलता रहेगा। इसी तरह से पाँच लाख, दस लाख, बीस लाख का भी आप देख सकते हैं। अगर आप तीस लाख रुपए यहाँ पर जमा करते हैं तो आपको इकसठ हज़ार पाँच सौ रुपये क्वार्टरली इंटरेस्ट मिलता रहेगा, यानी साल में आपको दो लाख छियालीस हज़ार रुपये का इंटरेस्ट मिलेगा। अगर आप तीस लाख रुपए, जो कि इस योजना का मैक्सिमम अमाउंट है, अगर आप तीस लाख रुपए जमा करते हैं तो फिर यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको बताया कि इकसठ हज़ार पाँच सौ रुपये प्रत्येक क्वार्टर आपके सेविंग अकाउंट में आ जाया करेगा और आपका काम चलता रहेगा। जब आप इस मैच्योरिटी हो जाएगी पाँच वर्षों के बाद तो आपको पूरा का पूरा पैसा आपको जो तीस लाख रुपए है आपको वापस कर दिया जाएगा। तो आपके पास जितना पैसा हो, जिस हिसाब से आपको आवश्यकता हो, उस हिसाब से आप लोग senior citizen saving scheme में पैसा जमा कर सकते हैं और यह पैसा आपका पूरी तरह से सुरक्षित रहता है। साथ ही इस पर आपको मैंने बताया कि बहुत ही हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल रहा है। दूसरी चीज़ ये होती है कि जैसे ही आप इसे करा देते हैं वैसे ही जो भी ब्याज दर होगी आज के दिन वो आपकी लॉक हो जाती है। अब भविष्य में अगले पाँच सालों में ब्याज दर घटे या बढ़े उस पर आपके रेट ऑफ इंटरेस्ट पर कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। अब आज के समय में अगर 8.20% का ब्याज है और आज आप सीनियर सिटीजन सेविंग अकाउंट का आप अकाउंट ओपन करा लेते हैं तो आपको अगले पाँच सालों तक 8.20% का ब्याज मिलता रहेगा। ब्याज दर घटे या बढ़े इससे आपके अमाउंट पर कोई भी फर्क नहीं पड़ने वाला। तो कुल मिलाकर के जबरदस्त स्कीम है। और हाँ दोस्तों, एक बात हम आपको और बताना चाहते हैं कि यहाँ पर आपको सेक्शन 80C के अंतर्गत टैक्स डिडक्शन में भी डेढ़ लाख रुपए की छूट मिल जाती है। तो टैक्स डिडक्शन का भी आप बेनिफिट यहाँ से प्राप्त कर सकते हैं अगर आप इसमें अपना पैसा जमा करते हैं। दोस्तों अब बात कर लेते हैं, अगर आपको यह स्कीम पसंद आ रही है, आप इसमें अपना अकाउंट ओपन कराना चाहते हैं तो किस तरह से और कहां ओपन करा सकते हैं, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट लगेंगे। तो दोस्तों हम आपको बताना चाहते हैं, आप देश के किसी भी पोस्ट ऑफिस में जाकर के senior citizen saving account open करा सकते हैं। किसी भी पोस्ट ऑफिस में आप चले जाएं, वहां पर आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा। दोस्तों इसमें अगर हम डॉक्यूमेंट की बात करें तो सामान्यतः जो आपके केवाईसी डॉक्यूमेंट होते हैं, आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, आपकी पासपोर्ट साइज की फोटो, बस दोस्तों इसके अलावा कुछ भी नहीं लगता है। आपको अपना एक नॉमिनी देना होता है और आपका senior citizen saving account open हो जाता है। दोस्तों बहुत ही जबरदस्त स्कीम है। आप किसी भी एफडी के मुकाबले अगर कंपेयर करेंगे तो आपको यह स्कीम ज़्यादा बेहतर लगेगी। वीडियो का कंक्लूजन यही है कि आप लोगों को अगर आपके पास पैसा है और आप सीनियर सिटीजन यानी वरिष्ठ नागरिक हैं तो आपको पोस्ट ऑफिस की senior citizen saving scheme में पैसा जरूर जमा करना चाहिए। आपके लिए इससे बेहतर कोई भी दूसरी स्कीम नहीं है। दोस्तों आशा करते हैं वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक करिएगा। चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, ताकि जैसे इस तरह का हम कोई दूसरा वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी अगले इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।